Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए हमने 21 इंच लंबा आस्तीन का कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई हमने एक साइड से साढ़े सात इंच ली है। अब हम यहाँ पर साढ़े बारह इंच की लंबाई नाप कर टिक लगाएँगे। अब एक इंच की चौड़ाई नाप कर टिक लगा लेंगे और स्केल की सहायता से इसे हम लाइन अप करेंगे। तो ये देखिए, ऐसे आपको लाइन अप कर लेना है। चौड़ाई पे लाइन अप करने के बाद अब हमें यहाँ से लंबाई नापनी है। तो ये देखिए, साढ़े सात इंच की लंबाई नाप कर टिक लगाएँगे और इसे कट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम इस वाली लाइन को कट करेंगे, फिर यहाँ से हमें कपड़े को कट कर लेना है। अब हम आस्तीन के कपड़े को ओपन करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से आस्तीन के कपड़े में हमने कटिंग की है। तो यहाँ से हमें कपड़े को फोल्ड करके चूनट बनाना है और इसके ऊपर सिलाई चलानी है। तो हम डिज़ाइन को तैयार करने के लिए कपड़े में चार चूनट ऐसे बनाकर सिलाई कर लेंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे और चूनट को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए दूसरे साइड से भी सिलाई चला लेंगे चूनट के ऊपर। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे साइड में भी हमें ऐसी चार चूनट बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, दोनों साइड में हमने चार चूनट बनाकर तैयार कर ली है। अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई चला लेंगे। यहाँ से धागे को कट कर लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे साइड से भी चूनट को फोल्ड करके सिलाई चला लेंगे। दोनों साइड से हमने चूनट के ऊपर सिलाई चला ली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन को तैयार करने के लिए एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई हमने पंद्रह इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े तीन इंच ली है। बीच में से कपड़े को फोल्ड करके यहाँ से हल्का सा गोल शेप में कट कर लेंगे। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे और यहाँ किनारे के साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सिलाई चला लेनी है। धागे को कट करेंगे और इस कपड़े को हम आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। जिस शेप में हमने कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर यहाँ से सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, जिस शेप में हमने कपड़े पे डिजाइन की कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में हमें सिलाई चलानी है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे।
एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हम डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो ये देखिए, ऐसे हमें डिज़ाइन को सीधा करना है। इसे हम अच्छे से इस्त्री करके तुरपन कर लेंगे। तुरपन करने के बाद अब हम कपड़े को सीधा करेंगे और इसमें हम बटन लगाएँगे। तो बटन घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से हमें कपड़े को अच्छे से लॉक कर देना है। मार्केट जैसा बटन आप घर पे इस तरीके से इजीली तैयार कर सकते हैं। सुई धागा की मदद से बटन को यहाँ पर लगाएँगे और चूनट के ऊपर मोती को लगा लेंगे। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और जो भी आपके आस्तीन का फिटिंग साइज है वो साइज नापते हुए सिलाई चला लेनी है। अब हम इसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद फ्रेंड हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। ये देखिए साइड से हमारी डिज़ाइन कुछ इस तरीके की दिखेगी। आगे की साइड से हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। तो इसी के साथ फ्रेंड मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.